हेलो दोस्तों आप चच्चे भारतियों तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें हभी नहीं यार मैं थोड़ी देर बात कर लूँगा एक काम करता हूँ मैं साम को कर लूँगा साम को छोड़ो मैं कल से ही कर लूँगा सोंबार को तो एक तारिको फिर परसो ऐसे करते करते भी जहेंगे बरसो लेकिन फिर भी तुछ नहीं कर पाएगा बना लो जितने हैं तुम बनाना चाते हो किसी को कोई फरक नहीं पड़ता लेकिन जब जिन्दगी अपने तरीके से सिखाना शुरू करेगी न फिर बैठ कर रोना मत फिर इस टाइम पर ये मत कहना पर इस टाइम ये कुछ कर लिया हुआ तो आज ये दिन देखना न पड़ता पूरा दिन मॉपाइल पर तायम वैश करने के बाद तुम ये सोचते हो कि आज का दिन भी पूरा बरबाद नहीं आज भी मैं कुछ नहीं कर पाया और अगले ही दिन तुम फिर से रही गल्ती दोबारा से करते हो गल्तिया करना कोई बुरी बात नहीं गलतिया करना कोई बुरी बात नहीं गलती को उन्द भापिस दोराना बुरी बात है आपने अपने आपने आपने आप में एक बात objective की होगी कि वो करके देखना आप जो डेली करते रहते लिए जितना हो सके उतना time best करना जितना हो सके उतना time best करना जितना हो सके उतना फोन चलाना जितना हो सके उतना सब करने के बाद कितना मज़ा आता है और अगले दिन और अगले दिन आपको इन मैंसे एक भी काम नहीं करना अगले दिन आपको इन मैंसे एक भी काम नहीं करना अगले दिन आपको अपने important काम करना है आपको अपने important काम करना है हर इंसान के लिए अलग-अलग-अलग-अलग- important काम हो सकते है study करने वाले पढ़ाई करने वाले study कर सकते है learning को skills शिखने वाले learning new skills शिखने है defense for your young यह करने के बाद देखना कि तुमें कितनी कुछी होती है यह करने के बाद देखना कि तुमें कितनी कुछी होती है possibilities है कि process में दर्थ होता है यह करने के बाद देखना तुमें कितनी कुछी होती है possibility है कि process में दर्थ होता है मज़ा के नहीं आएगा final result जो होगा न मैं guarantee के साथ ही कह सकता हूँ पर उसमें जो खुशी मिलेगी यह खुशी लाग होना जादा अच्छी होगी उस कुशी से जो मोबाई चलाने के बात मिलती हैं टाइम रैस करना चपट करना गोगचिप करना मोबाई चलाना तो यह दिए देखना यह मजा आता है लेकि इन में फाइनल रिजल्ट में हमें अंदर इतना दर्ड होता है कि अंदर इतना दर्ड होता है कि दर्ड ही रिग्रेट होता है अंदर बहुत बड़ा रिग्रेट होता है लेकिन जो सही काम होते हैं वो important बर काम होते हैं प्रोसेज में थोड़ा दर्द होता है पर final result में हमें बहुत जादा कुछी मिलती है अब ये आपको decide करना है कि आप कौन सा वाला काम कौन सा वाला मज़ा लेना चाते हो अगर बड़ा वाला मज़ा चाते हो तो कुछ तो बदलना ही पड़ेगा गोसेज में दर्द को सहना ही पड़ेगा क्योंकि आज भी आपने भही किया जो आप कल से करते आयो तो आज भी आपको इतना ही मिलेगा जितना आपको कल तक मिलता आया है आपने भी ये कोई बार सुना हो जियो जिन्दगी एक है मौच से जियो जो मन में हाय वो करो अरे मान लिया जिन्दगी तो आपकी है पर जिन्दगी जीना भी इंपोर्टेंट है लेकिन जिन्दगी को खुल के जीनने का मतलब ये तो नहीं है न कि हम देखना देखो न करने की को तो कोई अजार बहाने मिल जाएंगे लेकिन करने के लिए से टेख जिन्द होनी चाहिए बीड में तो यहार कोई चलता है सूरज की तरह यहार कोई कोई जलता है कटिंग से कटिंग सहकर भी कभी न पीचे मुनना अरे कामिया भी गिवने टैक देती हैं जिसके सामने जो जित पर अड़ा होता है तुपान भी हार जाते हैं जहां कश्किया अपनी जित पर अड़ी होती है ज़ग समय विप्रिथ हो अगर हो जाये कटिंग ढगर मगर मन अगर हैतास नीरास हो पतम हो रहा है आत्मों रिशास हो तो खुद पर यकिन रख तू बस तू अपना करम कर यह जलता यह जलाता जो आया है तो खुझे चला जाएगा मजबुत तो तेरे इरादे हैं कोई तुससे खिला नहीं पाएगा लोग क्या खाहेंगे लोग क्या कहेंगे इनकी जिल्टा तू मस्तर तुमें जो कदन्ना है तो इस पर विश्वास करो जिद्धी बनो और इत्यास रखो आप लाइक करें शेयर करें कमेंट करें अगला विडियो चाहेंगे